अगर आप भी डल स्किन से बहुत ज़्यादा परेशान है, चेहरे पर बिल्कुल भी ग्लो नहीं है या फिर आपके फेस पर बहुत ज़्यादा अनवांटेड फेशियल हेयर की प्रॉब्लम है, जैसे कि चिन, अपर लिप साइड में फेस पर बहुत से लोगों को बहुत ज़्यादा फेशियल हेयर हो जाते हैं, तो उनको किस तरह से परमानेंटली रिमूव किया जाता है वो रेमेडी मैं आज शेयर कर रही हूँ। सारे इंग्रेडिएंट जो हम ऐड करेंगे वो सारे हमारे किचन के होंगे, आपको बाहर से कोई भी इंग्रेडिएंट नहीं लाना है। तो इसके लिए आपको लेना है व्हीट फ्लोर, गेहूं का आटा। गेहूं का आटा नेचुरली हमारे फेशियल हेयर को रिमूव करने का काम करता है और चेहरे पर ग्लो भी लाता है। साथ में ये आपकी स्किन से सारा मेल दूर कर देता है, चेहरे को एक्सफोलिएट करता है, ये हमारे फेस को एक्सफोलिएट करता है, स्किन से मेल गंदगी को रिमूव करके स्किन को सॉफ्ट बनाता है। तो आपको लेना है दो चम्मच गेहूं का आटा, ऐड करना है कस्तूरी हल्दी, वाइल्ड टर्मरिक। कस्तूरी हल्दी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। हल्दी एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर होती है और एंटीबायोटिक भी होती है, जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। तो टर्मरिक आपको हाफ चम्मच के करीब इसमें ऐड करनी है। टर्मरिक हमारी स्किन को निखारने का भी काम करती है, Pigmentation को भी दूर करती है, स्किन पर निखार लाती है। तो आपको नेक्स्ट इंग्रेडिएंट, जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे वो है चावल का आटा। हाफ स्पून आपको इसमें ऐड करना है राइस फ्लोर। तो राइस फ्लोर चावल का आटा आपको हाफ चम्मच ऐड करना है। चावल को आप मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड करके यूज़ कर सकते हैं। चावल का आटा घर पर ही बना सकते हैं skin care करने के लिए, क्योंकि ये चावल का आटा जो होता है वो नेचुरल स्क्रब का वर्क करता है। ये आपके चेहरे से वाइट हेड्स को रिमूव कर देगा, स्किन से जो भी डेड सेल्स हो जाते हैं हमारी स्किन पर, जो भी टैनिंग होती है उसको दूर कर देता है। धूप में जाने से यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो जाती है और स्किन पर बिल्कुल भी ग्लो नहीं रहता है, धूप में जाने से स्किन पर बहुत ज़्यादा डलनेस हो जाती है या फिर गर्मी में बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है, बहुत ज़्यादा पसीना आता है, जिसके वजह से हमारी स्किन बहुत ज़्यादा चिपचिपी ऑयली हो जाती है, तो आपको ये रेमेडी का ज़रूर यूज़ करना है। तो हाफ स्पून ऐड किया है राइस फ्लोर। ऐड करना है आपको रॉ मिल्क, कच्चा दूध ऐड कर लेना है। कच्चा दूध ऐसा इंग्रेडिएंट है जो नेचुरली हमारी स्किन पर क्लिनजिंग का काम करता है, चेहरे को सॉफ्ट बनाता है, चेहरे का सारा मेल कालापन दूर कर देता है। तो इसमें कच्चा दूध ऐड करके आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ज़्यादा पतला ना ही ज़्यादा गाढ़ा आपको इसको बनाना है। इसको जिस तरह से मैंने बनाया है इसी कंसिस्टेंसी में आपको बनाना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये आपकी स्किन पर, यदि आपकी स्किन पर ग्लो नहीं है, आपकी स्किन पर यदि फेशियल हेयर की प्रॉब्लम नहीं है, तो आपको इसको किस तरह से अप्लाई करना है और यदि फेशियल हेयर है तो किस तरह से अप्लाई करना है वो मैं इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ।
तो आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद में आपको क्या करना है, अपने फेस को पहले अच्छे से वॉश करना है, क्लीन कर लेना है अपने फेस को। और फेस को वॉश करने के बाद में आपको इसको अपने फेस पर अप्लाई कर लेना है। जिस तरह से हम कोई फेस पैक अप्लाई करते हैं उसी तरह से आपको इसको अप्लाई करना है और क्लीन फेस पर ही अप्लाई करना है। यह आपकी स्किन से टैनिंग को दूर कर देगा, चेहरे पर ग्लो लाएगा। ज़रूरी नहीं है कि आप पार्लर जाकर जाकर महंगा महंगा फेशियल कराएं। हमारे किचन में ही ऐसे बहुत से इंग्रेडिएंट हैं जो पुराने टाइम से ही लोग यूज़ करते आ रहे हैं। इंस्टेंटली ये आपके फेस को क्लीन कर देता है। चेहरे पर जो भी डेड सेल्स होते हैं उनको तो रिमूव करेगा, आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट कर देगा एक बार में ही। तो पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई करेंगे। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट मैंने ऐड करे हैं वो सारे नेचुरल हैं और इसको टीनेजर से लेकर किसी भी एज के लोग यूज़ कर सकते हैं, मेन वुमेन दोनों ही इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छे से इसको पूरे फेस पर अच्छे से क्लियर की तरह लगा लेना है। यदि आपके फेस पर बहुत ज़्यादा फेशियल हेयर हैं, चिन पर, अपर लिप पे, तो आपको क्या करना है, साइड में फेस पर बहुत ज़्यादा फेशियल हेयर है आपके, जो बारीक बारीक जो हेयर होते हैं वो तो बहुत आसानी से निकल जाते हैं। तो आपको इसको अच्छे से पूरे फेस पर लगा लेना है। यदि आपके फेस पर बहुत ज़्यादा फेशियल हेयर है, जैसे कि चिन, अपर लिप, साइड में फेस पर बहुत ज़्यादा जो बारीक बारीक फेशियल हेयर होते हैं बहुत आसानी से रिमूव हो जाते हैं इससे। तो अच्छे से लगाने के बाद में कम से कम 10 मिनट के लिए आपको इसको लगा कर रखना है। और इसको लगाने के बाद में हल्का ज़्यादा ड्राई, पूरा पूरी तरह से ड्राई नहीं करना है। जब हल्का गीला रह जाए, हल्का सा सूखने से पहले आपको इसको रिमूव करना है। नीचे से ऊपर की ओर मसाज करते हुए, मलते हुए इसको रिमूव करना है। अपने जो फेशियल हेयर है उनकी अपर डायरेक्शन में अच्छे से मलकर आपको अपने फेस को वॉश नहीं करना है डायरेक्ट। पहले अच्छे से पूरे मल के जो भी हमने ये लगाया है फेस पैक, ये रिमूव हो जाएगा, तब आपको इसको वॉश कर लेना है। और यदि आप चाहते हैं अपने फेस पर वाइट हेड्स को रिमूव करना चाहते हैं, स्किन पर बहुत ज़्यादा टैनिंग हो गई है, धूप में जाने से स्किन डल हो जाती है, चेहरे पर ग्लो लाना चाहते हैं इंस्टेंटली, तो आप इसको मसाज करेंगे, अपने फेस को गीला करके अच्छे से मसाज करेंगे 10 से 15 मिनट तक। तो फेशियल हेयर है तो आपको सूखने के बाद में मलना है। और यदि आपके फेस पर बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स है, स्किन बहुत ज़्यादा डल हो गई है, तो आपको अपने फेस को गीला करके मसाज करना है 10 से 15 मिनट तक।
अच्छे से मसाज करना है। जिस तरह से मैं मसाज कर रही हूँ, मसाज करने से हमारी स्किन पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और जिससे हमारे फेस पर ग्लो आता है, स्किन टाइट होती है। यदि समय से पहले आपकी स्किन लटक गई है, लूज़ हो गई है, स्किन बहुत ज़्यादा डल हो गई है, तो आपको मसाज ज़रूर करना चाहिए। इससे हमारा फेस क्लीन रहता है। तो अच्छे से मैंने मसाज कर ली है और मसाज करने के बाद में आपको नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश करना है, साबुन नहीं लगाना है, नॉर्मल वाटर से फेस को वॉश करना है। तो आप देख सकते हैं मेरा फेस एकदम क्लीन और सॉफ्ट हो गया है। आप भी इसी तरह से अपने फेस पर ग्लो ला सकते हैं। तो मैंने दोनों ही तरीके बता दिए किस तरह से। यदि फेशियल हेयर है तो लगाकर आपको छोड़ देना है, ड्राई होने के बाद मलना है और मसाज करनी है, चेहरे पे ग्लो लाना है तो मसाज करके फेस को वॉश कर लेना है। फेस को मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।